हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। आज जो मैं बताने वाला हूं बच्चों, नो डाउट मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि क्वांटिफायर्स क्या होता है और क्वांटिफाइड स्टेटमेंट्स क्या होते हैं। ये पूरा बेसिक्स मैंने लास्ट लेक्चर में एक्सप्लेन किया था एंड I hope कि सभी ने उस लेक्चर को अच्छे से देखा भी होगा। देखो भाई, मैं पहले ही बोल दे रहा हूं कि ये इंपॉर्टेंट चीज है, मतलब अगर आपने बेसिक्स नहीं सीखा है कि नहीं, अगर आपने बच्चों बेसिक्स नहीं सीखा तो आपको नहीं समझेगा कि क्वांटिफायर्स क्या होता है, क्वांटिफाइड स्टेटमेंट क्या होता है। तो मैंने आपको बताया था कि क्वांटिफायर्स के बारे में बात करेंगे तो हमेशा बच्चों उसके अंदर दो लोग आते हैं, एक होता है यूनिवर्सल क्वांटिफायर और एक होता है बच्चों एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर। सो गाइस, जो मैं आपको बताया था पहली बार स्टार्टिंग में सारी चीजें, I hope कि सभी को समझ में आ गई होंगी एंड ज्यादा उस पर एफर्ट नहीं डालेंगे। लेकिन जो मैं बता रहा था कि ये जो हमारा यूनिवर्सल क्वांटिफायर होता है, एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर होता है, आपको पता है यूनिवर्सल क्वांटिफायर क्या बोलता है कि अगर सारी के सारी वैल्यूज दिए गए कंडीशन को सेटिस्फाई करे तो हम क्या बोलेंगे, हाँ सर आंसर ट्रू है। लेकिन अगर किसी एक ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया तो आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स। एंड बच्चों there exist में क्या होता है, जिसे हम बोलते हैं एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर, उसमें ऐसा होता है कि कम से कम अगर एक वैल्यू ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई किया तो बोलो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। ठीक है, चलो अब इसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं बच्चों आपका एक्सरसाइज 1.5। मैं आपको बता देना चाहता हूं 1.5 एक्सरसाइज में दो क्वेश्चन है, एक है क्वेश्चन जिसमें ट्रुथ वैल्यू निकालनी है और एक क्वेश्चन है जिसमें बच्चों हमें निकालना है, आ, हमें ओपन सेंटेंसेस को, प्लीज ध्यान देना, ओपन सेंटेंसेस को क्वांटिफाइड स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है। तो बच्चों ध्यान देना, पहला क्वेश्चन है ओपन टू क्वांटिफाइड कन्वर्जन और दूसरा ट्रुथ वैल्यू है। तो हम लोग दूसरा क्वेश्चन पहले करेंगे फिर उसके बाद इसको करेंगे, ठीक है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो सो क्वेश्चन नंबर टू बच्चों 1.5 पूरा करेंगे, टेंशन मत लो कि सर क्वेश्चन नंबर वन कहां गया, अरे कराऊंगा, पूरा कराऊंगा, अब भी कराऊंगा, लेकिन पहले हम इसको कर लेते हैं, ठीक है। सो इसमें क्या दिया है दोस्तों, समझने की कोशिश करो कि हमारे पास बोला है if b is equal to two three five six seven, ठीक है। तो जरा ये क्वेश्चन मुझे दिया गया है, बाद में देख लेते हैं क्या दिया है। बोलो क्या दिया आप बच्चों, for all x belongs to B, question क्यों लिखो जानते, क्वेश्चन लिखे टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो बच्चों हमें इसकी क्या निकालनी है, ट्रुथ वैल्यू। क्या निकालनी है बोलो, ट्रुथ वैल्यू। कैसे मालूम पड़ा, देखो लिखा है if b is equal to two three five six seven, तो b एक ऐसा सेट है जिसके अंदर एक दो तीन चार पांच वैल्यू है, two three five six seven. Determine the truth value of each of the following. अब यहां पे लगभग पांच से छह क्वेश्चन है, सबका हमें ट्रुथ वैल्यू निकालनी है, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन, सबका ध्यान यहां पे अच्छे से, फॉर ऑल। तो जैसे ही फॉर ऑल आया हमें पता है कि अगर सारी की सारी वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया तो आंसर आएगा ट्रू।
बात सही है ना? अगर सारी की सारी वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया तो आंसर आएगा ट्रू, अदरवाइज क्या हो जाएगा? फॉल्स। तो देखते हैं, for all x belongs to B, मतलब x किससे बिलोंग कर रहा है बच्चों? B से। अब b की वैल्यू यहाँ पे टू है, थ्री है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, टू थ्री फाइव सिक्स सेवन। तो x की वैल्यू two three five six seven हो जाएगी, such that x is a prime number. तो देखते हैं x में हमने रखा two, two is a prime number, yes. Prime number क्या होता है? प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो खुद से डिवाइड हो या तो वन से, बाकी किसी और से डिवाइड ना हो। चलो टू तो प्राइम हो गया, यस मैं आपको बताता हूं, two yes it is a prime number. Three लेते हैं, हाँ थ्री खुद से होता है और वन से होता है, मतलब ये भी प्राइम है। फाइव लिया, फाइव खुद से होता है और वन से होता है, ये भी प्राइम है। क्या बात है, सही क्वेश्चन है। आते हैं सिक्स के पास, ओए ये परेशान कर दिया। सिक्स सिक्स से होता है, वन से होता है, लेकिन इसके अलावा टू और थ्री से भी डिवाइड होता है, मतलब ये सिक्स आपका प्राइम नंबर नहीं है बच्चों, सिक्स आपका प्राइम नंबर नहीं है। समझने की जरा कोशिश करो। तो हमने क्या बोला है, for all x belongs to B such that x is a prime number. तो अब हमें यहां पे क्या समझा कि फॉर ऑल था मतलब हर एक वैल्यू प्राइम नंबर होती तो आंसर ट्रू होता। फॉर ऑल बोला मतलब हर एक नंबर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए, और कंडीशन यहां पे क्या है बेटा, x is a prime number. तो क्या हर एक नंबर हमारे प्राइम नंबर यहाँ पे हो रहा है क्या? नहीं, टू हो रहा है, थ्री हो रहा है, फाइव हो रहा है, सेवन भी हो रहा है, बट सिक्स नहीं हो रहा है। तो इस एक की वजह से पूरा परेशानी बढ़ गया। मैंने क्या बोला था, फॉर ऑल क्या बोलता है कि सारी की सारी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगी तो ही आप बोलोगे सर आंसर ट्रू। अगर किसी एक ने भी नाटक कर दिया आंसर क्या बन जाएगा, फॉल्स। तो बच्चों यहाँ पे आंसर क्या आएगा, फॉल्स। आई होप सभी को समझ में आ गया होगा। क्लियर? इसका ट्रुथ वैल्यू क्या है बेटा, फॉल्स। ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूं। चलो आ जाओ, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सो, अब यहाँ पे सेम वैल्यू बच्चा बी हमने वही लेना है, टू थ्री फाइव सिक्स सेवन। अब यहाँ पे बोला देयर एग्जिस्ट, प्लीज समझ लो देयर एग्जिस्ट। अभी हम इसकी निकालनी है ट्रुथ वैल्यू, क्या निकालनी है बेटा, truth value. Very good. Condition क्या दिया है, n plus six is greater than twelve. देखते हैं, क्योंकि अब ध्यान देना यहाँ पे देयर एग्जिस्ट बोला है, देखो there exist n belongs to B, मतलब n किससे बिलोंग करता है, b से। तो n की वैल्यू क्या होगी, जो b की वैल्यू है। अच्छा b की वैल्यू क्या है, टू थ्री फाइव सिक्स सेवन। बच्चों b की वैल्यू क्या है, two three five five six seven, तो n की वैल्यू भी क्या होगी, टू थ्री फाइव सिक्स सेवन। अब इसमें से देयर एग्जिस्ट बोला है, मतलब किसी एक वैल्यू ने भी, इन सारी वैल्यू में से किसी एक वैल्यू ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया। सर कौन सा कंडीशन, ये कंडीशन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। ठीक है बच्चों, चलो देखते हैं।
सबसे पहले हम लोग क्या रखेंगे, एन के प्लेस पे टू, टू प्लस सिक्स कितना होता है बेटा, eight, eight is greater than twelve, no, eight is not greater than twelve. बच्चों एट आपका ट्वेल्व से बड़ा नहीं है, बात समझो ना सब लोग, राइट ना, एट आपका ट्वेल्व से बड़ा नहीं है। दूसरा देखते हैं हम लोग, एन के प्लेस पे रख देते हैं हम लोग अभी थ्री, तो क्या हो जाएगा थ्री प्लस सिक्स, डायरेक्ट लिखता हूँ nine, nine is greater than twelve, no. फिर लेते हैं five, five plus six eleven, eleven is greater than twelve, no. फिर लिया six, six plus six twelve, twelve is greater than twelve, अरे नो, अरे रे अभी तक कोई भी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया है। और देयर एग्जिस्ट क्या बोला भाई, कोई एक कर दो, कोई एक कर दो, कंडीशन को सेटिस्फाई, आंसर आ जाएगा ऐसा। नेक्स्ट सेवन लेते हैं, seven plus six thirteen, thirteen is greater than twelve. कुछ दिखा आपको? थर्टीन इज ग्रेटर देन ट्वेल्व मतलब तेरह ट्वेल्व से बड़ा है, अरे हाँ सही है, मतलब टू थ्री फाइव सिक्स सेवन में सेवन ने कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया। और यहां पे क्या था, देयर एग्जिस्ट। देयर एग्जिस्ट क्या बोलता है कि कम से कम एक वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। प्लीज ध्यान देना, कम से कम एक वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो यहां पे एक वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है। बोलो वैल्यू कौन सी है बेटा, सेवन। इसका मतलब आंसर यहां पे आएगा ट्रू, क्योंकि एक वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया तो आंसर आ जाएगा ट्रू। जैसे पिछले वाले में क्या था, सॉरी ऊपर था, यहां पे क्या था, फॉर ऑल। तो फॉर ऑल क्या बोलता है, सारी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तभी आंसर ट्रू आएगा। तो सारी वैल्यू ने किया नहीं किया, सिर्फ एक ही तरीके से सोचो, दोनों तरीके से सोचोगे तो कंफ्यूज हो सकते हो। सारी वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया नहीं, आंसर फॉल्स हो गया। ये क्या बोलता है, कम से कम एक वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए। किसी एक वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया, हाँ, तो आंसर ट्रू हो गया। देखा आपने, यस। और भी देखते question, there exist n belongs to B. बच्चों अभी इसकी ट्रुथ वैल्यू निकालते हैं। सो कंडीशन क्या है, two n plus two less than four. देखते हैं इसमें से कौन सी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है। बेटा पहले एन के प्लेस पे टू रखा, टू टू जा फोर प्लस टू, बोलो कितना आएगा, six, six is less than four, नहीं, क्योंकि देयर एग्जिस्ट है मतलब कोई एक ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई किया, मतलब लेस देन ग्रेटर देन सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। थ्री लिया हमने, टू थ्री जा सिक्स प्लस टू, सिक्स प्लस टू होता है eight, eight is less than four, अरे नहीं ये भी गलत है, क्योंकि एट तो फोर से जब बड़ा है, छोटा नहीं है, छोटा होना चाहिए। फाइव लिया, टू फाइव जा टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व, ट्वेल्व आया, twelve is less than four, no.
सिक्स लिया बच्चों, टू सिक्स आर twelve, twelve plus two fourteen, right ना, सही जा रहे हैं ना लोग? यहाँ पे कुछ रॉन्ग तो नहीं कर दिया, एक बार चेक कर दो मुझे। टू फाइव ज़ा टेन प्लस टू ट्वेल्व हो गया, सही है। एंड थ्री पुट किया था हमने, हाँ बराबर सही जा रहा है, फोर्टीन। सो हमने क्या पुट किया बच्चों, सिक्स, तो टू सिक्स ज़ा twelve plus two is fourteen, fourteen is less than four, fourteen is less than four नहीं। अब हम लेते हैं सेवन, टू सेवन ज़ा fourteen, fourteen plus two is sixteen, sixteen is less than four नहीं। तो आपने क्या देखा, इस two n plus two less than four में एन की वैल्यू आप टू रखो, चाहे थ्री रखो, चाहे फाइव रखो, चाहे सिक्स रखो, बेटा जो वैल्यू दिया है वही रख सकते हो, अपने मन से आप कोई भी वैल्यू नहीं रख सकते। सो टू थ्री फाइव सिक्स सेवन आपने रखा और किसी वैल्यू ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया। इसका मतलब ये होता है कि किसी वैल्यू की वजह से, किसी भी वैल्यू की वजह से left hand side right hand side से छोटा नहीं आया। हर केस में आपका left hand side right hand से बड़ा है। देखो ना, six is greater than four, eight is greater than four, twelve भी बड़ा है, फोर्टीन भी बड़ा है, सिक्सटीन बड़ा है, जो कि छोटा होना चाहिए था ना, क्योंकि कंडीशन क्या दिया, लेस देन का, छोटा होना चाहिए था। हाँ, अगर यहाँ पे वन दिया होता तो टू वन जा टू नहीं, वन नहीं, जीरो दिया होता तो two into zero zero, zero plus two is two, two is less than four, लेकिन जीरो दिया ही नहीं है तो उसके बारे में सोचना ही नहीं है। तो जो वैल्यू नहीं दी है उसके बारे में नहीं सोचना। सो बच्चों, मेरे कहने का तात्पर्य यहाँ पे क्या है कि आपने सारी वैल्यू रखी लेकिन किसी भी वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया, इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स। क्योंकि there exist क्या बोलता है कि कोई एक ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई किया होता तो मैं आंसर ट्रू दे देता, अदरवाइज कुछ नहीं कर सकते अपन। चलो दूसरा क्वेश्चन, फॉर ऑल आ गया और क्या बोला है, such that y square is negative. <laughs> सोचो अभी क्या बोल रहे हो लोग बच्चों, क्या बोला है, y स्क्वायर इज निगेटिव, मतलब y बिलोंग करता है b से। देखो for all y belongs to b, हम लोग y की वैल्यू लेंगे जो कि b से आ रही है, मतलब y की वैल्यू टू लेंगे, थ्री लेंगे, फाइव लेंगे, सिक्स लेंगे, सेवन लेंगे और देखेंगे कि स्क्वायर करने से क्या वैल्यू निगेटिव आती है। ये तो आप डायरेक्टली बोल दोगे सर स्क्वायर करने से वैल्यू कभी निगेटिव आती ही नहीं, मतलब कोई भी नंबर इसको सेटिस्फाई करेगा ही नहीं। क्योंकि अगर आपने टू लिया, टू का स्क्वायर होता है फोर, क्या ये निगेटिव है? नहीं है। आपने थ्री लिया, थ्री का स्क्वायर नाइन, क्या नाइन इज निगेटिव? नहीं है। आपने फाइव लिया, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, twenty five negative है? नहीं बेटा। आपने सिक्स लिया, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स negative है, वो भी निगेटिव नहीं है। आपने सेवन लिया, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, वो भी निगेटिव नहीं है। क्योंकि हमें तो बात ही पता है कि चाहे नंबर प्लस हो चाहे नंबर माइनस, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप स्क्वायर करोगे तो हमेशा आंसर पॉजिटिव ही आता है।
और ये पता नहीं बेवकूफ वो जैसा क्यों बात कर रहा है कि वाई स्क्वायर इज निगेटिव। तो कोई भी नंबर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा नहीं, फॉर ऑल बोला है तो कोई भी नंबर कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, मतलब बाय डिफॉल्ट इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, फॉल्स, राइट बच्चों। बाय डिफॉल्ट इसका आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स। देखो आई होप सबको समझ में आ भी रहा होगा, क्योंकि अगर सारी वैल्यूज कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे तभी आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स। तो सारी वैल्यू मतलब किसी भी नंबर का स्क्वायर करने पे कभी निगेटिव नंबर आता ही नहीं, मतलब यहाँ पे कोई भी वैल्यू इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, करेक्ट। चलो <clears throat> सॉरी, अगला बच्चों फॉर ऑल बोला है मतलब हर एक नंबर इस कंडीशन को देखते हैं सेटिस्फाई करता है कि नहीं। बच्चों कंडीशन यहाँ पे क्या है जल्दी बताओ सब लोग। यस, कंडीशन है कि y minus five belongs to n होना चाहिए। सारे एक नंबर देखते हैं, चलो। सो पहला नंबर लिया टू, टू माइनस फाइव कितना होता है बेटा, माइनस थ्री। क्या minus three belongs to natural number है? नहीं सर, क्यों? क्योंकि नेचुरल नंबर तो स्टार्ट होता है वन से और जाता है इंफिनिटी तक। बात यही खत्म हो गई, आगे के नंबर चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर ये नंबर कंडीशन को सेटिस्फाई करता तब आगे चेक करते, क्योंकि यहाँ पे फॉर ऑल दिया है ना, समझो जरा, यहाँ पे फॉर ऑल दिया है तो फॉर ऑल क्या बोलता है, रटो मत, कोई भी रटेगा नहीं, समझो मेरी बात को। फॉर ऑल क्या बोलता है बेटा, अगर सारी की सारी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे तभी हम ट्रू लिख सकते हैं। अब एक ने किया ही नहीं तो बाकी करे या ना करे उससे क्या ही फर्क पड़ेगा, सारे लोग सेटिस्फाई करते तभी मैं ट्रू लिख पाता। अब बाय डिफॉल्ट तो आंसर फॉल्स ही आने वाला है, है कि नहीं? क्योंकि एक ने सेटिस्फाई नहीं किया तो बाकी करे या ना करे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है। चलो बढ़िया, तो आई होप सबको समझ। अगर यहीं पे देयर एग्जिस्ट होता बच्चों समझ लो, अगर यहीं पे होता देयर एग्जिस्ट तो मैं आगे चेक करता, चेक करता कि किसी एक वैल्यू पे कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं। बट फॉर ऑल क्या होता है कि अगर सारी वैल्यू में से कोई एक वैल्यू ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया तो आगे चेक करने के पीछे भागो ही मत, अपना समय मत बर्बाद करो, डायरेक्टली लिख दो आंसर फॉल्स, ठीक है। चलो बच्चों, तो इसके अंदर बोलो कितने क्वेश्चन थे, फाइव क्वेश्चंस, एंड सबका मैंने ट्रुथ वैल्यू आपको बता दिया। देखो आई होप सभी को समझ में आ गया होगा, फिर से एक बार देख ही लो, है कि नहीं। सो यहाँ पे फॉर ऑल था, यहाँ पे एक नंबर ने छह ने बोला कि मैं प्राइम नहीं हूं, जिसकी वजह से आंसर फॉल्स हो गया, नहीं तो ट्रू आता। अगर यहाँ पे कोई ऐसा नंबर होता जो कि प्राइम होता, इसका मतलब सारे नंबर इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं कि सारे नंबर प्राइम है, इसका मतलब आंसर ट्रू हो जाता, लेकिन नहीं आया। फिर इसमें आपने देखा ही देयर एग्जिस्ट है तो कोई एक नंबर भी कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो आंसर ट्रू आ जाएगा। सेवन ने किया था इसलिए आंसर ट्रू आया इसका।
बच्चों देयर एग्जिस्ट है, किसी एक नंबर ने भी, किसी एक नंबर ने तो कंडीशन को सेटिस्फाई करना ही चाहिए, बट किसी ने नहीं किया था इसलिए आंसर फॉल्स आया। फिर आपने यहाँ पे देखा बच्चों, तो यहाँ पे अगर आपने देखा तो यहाँ पे पहला ही नंबर कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया क्योंकि फॉर ऑल था, और फॉर ऑल क्या बोलता है कि सारे के सारे नंबर कंडीशन को सेटिस्फाई करने ही चाहिए। जब पहले ने ही नहीं किया तो आगे चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, आंसर इज व्हाट फॉल्स। ठीक है, सो बच्चों इस तरीके से हम चेक करते हैं ट्रुथ वैल्यू। एग्जाम में आता है, एग्जाम में आती है ट्रुथ वैल्यू। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। बच्चों अब हम आते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। अब प्लीज समझो क्वेश्चन क्या है, सब लोग रीड करो क्योंकि एग्जाम में बहुत रेयरली पूछता है, बट नहीं ध्यान देना है सबको, सबका ध्यान मेरी तरफ please. Use quantifiers to convert each of the following open sentences. बच्चों याद रखना इसको ओपन सेंटेंसेस क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वेरिएबल x की वजह से मैं चेक नहीं कर पा रहा हूं, जज नहीं कर पा रहा हूं कि ये ट्रू होगा कि फॉल्स, क्योंकि अगर वेरिएबल x की वैल्यू होती तो मैं बताता ना, हाँ भाई पुट करता और देखता कि left hand side right hand side equal है कि नहीं। क्लियर? यस। तो कैसे करेंगे प्लीज ध्यान देना बच्चों। तो use the quantifiers to convert each of the following open sentences which is defined on n into a true statement. तो बच्चों हमारे पास अलग-अलग टाइप के ओपन सेंटेंसेस दिए गए हैं, आपको उन ओपन सेंटेंसेस को डिफाइन करना है नेचुरल नंबर पे और ट्रू स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है। सर इतनी सारे काम कैसे करेंगे, टेंशन मतलब बताता हूं मैं। सबसे पहले ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, पहले हम लोग फैक्टर निकाल लेते हैं इसका, तो अपने को समझेगा ना कौन कौन सी वैल्यू इसको सेटिस्फाई करती है, क्योंकि ट्रू होने के लिए वैल्यू सेटिस्फाई करना जरूरी है। तो x square plus three x minus ten equal to zero. बच्चों टेन का ऐसा फैक्टर माइनस करने पे थ्री आए, फाइव टू ज़ा ten, x square plus five x minus two x minus ten equal to zero. So therefore हमने x बाहर लिया, x प्लस फाइव कॉपी कर दिया, माइनस टू बाहर लिया, x प्लस फाइव कॉपी कर दिया। अब आप सभी को पता है x माइनस टू एक ब्रैकेट में होगा और x प्लस फाइव दूसरे ब्रैकेट में। बच्चों x minus two equal to zero और x plus five equal to zero, तो बोलो x की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी टू, और x की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी माइनस फाइव। प्लीज ध्यान देना, तो यहाँ पे हमारे पास दो वैल्यू, मतलब इस इक्वेशन को सेटिस्फाई, देखो अगर मैं बोलता हूँ x की वैल्यू टू और x की वैल्यू माइनस फाइव, तो मत, इसका मतलब ये होता है कि x की वैल्यू टू और x की वैल्यू माइनस फाइव अगर यहाँ पे पुट करते हो तो left hand side equal to right hand side आता है। Left hand side equal to बच्चों राइट हैंड साइड आता है। जरा समझने की कोशिश करना जो बोलने वाला हूं। लेकिन हमें जो इस ओपन सेंटेंसेस को कन्वर्ट करना है कहां पर बच्चों, लॉजिकल स्टेटमेंट में। तो याद रखना सब लोग मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना जो मैं बताने जा रहा हूं। तो बच्चों याद रखना आप लोग सब लोग कि किसी भी ओपन सेंटेंसेस को लॉजिकल स्टेटमेंट में कन्वर्ट करने से पहले जरा चेक करो, कुछ या बहुत सारे या सारे, मतलब कितनी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही हैं। अगर कुछ ही वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करे, कुछ ही मतलब एक दो चार दस पंद्रह, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमारे पास नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर इनफाइनाइट होता है बच्चों, जरा समझने की कोशिश करना। हमें जो भी डिफाइन, जैसे पिछले वाले में आ, सेट बी के ऊपर डिफाइन किया गया था सारे ट्रू और फॉल्स चेक करने वाला, राइट। तो यहाँ पे बोला है नेचुरल नंबर पे डिफाइन करो, तो हमारे पास इनफाइनाइट नेचुरल नंबर्स है। अगर आपका कंडीशन कुछ नंबर पे ही सेटिस्फाई होता है, कुछ मतलब दो चार दस पे ही या एक पे, तो समझ जाना वहां पे there exist का कॉन्सेप्ट यूज होगा, क्योंकि कन्वर्ट करते समय सबसे पहला डिसीजन होता है कि there exist लिखा जाए कि फॉर ऑल। अगर कुछ लोग ने ही कंडीशन को सेटिस्फाई किया तो there exist, और जब सब लोग करेंगे तो क्या आ जाएगा, फॉर ऑल। बात समझ में आ रही है बच्चों? जब कुछ लोग ही कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे तो क्या आएगा, there exist, लेकिन जब सब लोग कर देंगे तो बोलो क्या आ जाएगा बच्चों, फॉर ऑल। बात समझ आ गया? चलो अब अगर ध्यान से देखोगे तो यहां पर, यहां पे मैं स्पेस लेता हूं, यहां पे लिखता हूं, ठीक है बच्चों। यहां पे दो वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया, बट नेचुरल नंबर सिर्फ यही है, ये नेचुरल नंबर नहीं, क्योंकि हमको तो पता है natural number starting from one. Yes, तो कैसा लिखने का ध्यान देना बच्चा, सबका ध्यान मेरी तरफ प्लीज। मतलब एक वैल्यू ही कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है तो there exist. तो मैंने क्या बोला, कुछ वैल्यू, तो कुछ वैल्यू मतलब एक वैल्यू, दो वैल्यू, तीन वैल्यू, चार वैल्यू, पांच वैल्यू, दस वैल्यू, पचास वैल्यू, सारी वैल्यू नहीं कर रही है, क्योंकि सारी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करती तो आंसर हम लेते फॉर ऑल। यहां पे कुछ ही वैल्यू कर रही है, हम क्या लेंगे, there exist तो लिखने का। इसके बाद यहां पे therefore, sorry therefore there exist. अब एक वेरिएबल लो, तो यहाँ पे वेरिएबल x है ना, पूरे क्वेश्चन में बच्चों वेरिएबल x है तो x लिखने का, फिर बिलोंग्स टू लिखने का, याद है जैसे हमने वहां पे देखा था क्वेश्चन के अंदर, so there exist x belongs to, belongs to लिखने के बाद क्या लिखने का बेटा, नेचुरल नंबर, क्योंकि हमें किसके ऊपर डिफाइन करना है, नेचुरल नंबर के ऊपर। फिर ऐसा कॉमा देने का और लिखने का सच that, क्या लिखने का बेटा, सच that. Please ध्यान दो, बता रहा हूं, there exist में सच that लिखो, फॉर ऑल वाले में नहीं लिखने का, कोई दिक्कत नहीं उससे लिखने से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं फिर से बता रहा हूं, पहले हमने क्या लिखा, there exist. क्यों लिखा there exist? क्योंकि कोई एक ही वैल्यू हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है, इसलिए there exist. X, variable x क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल एक्स था। अगर वाई होता हमारे क्वेश्चन में तो वाई लिखता, जेड होता तो जेड, जो वेरिएबल होता वही वेरिएबल लिखता। Belongs to n, natural number, क्योंकि नेचुरल नंबर पे ही डिफाइन करना है। फिर सच that के बाद कंडीशन लिखना है। तो बच्चों कंडीशन क्या है, x square plus three x minus ten equal to zero.
अभी तक जिनको नहीं पता सर आपने माइनस फाइव क्यों नहीं लिया, तो मैं बता देना चाहता हूं माइनस फाइव नेचुरल नंबर नहीं है, इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ एक ही नंबर के साथ में काम करेंगे। अगर ये भी नेचुरल नंबर होता तो हम इसको भी लेके चलते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम इसको लेके नहीं चलेंगे। सो, बोलो कैसे लिखने का बच्चा, हमेशा पहला स्टेटमेंट देख लो सब लोग। So there exist x belongs to n such that x square plus three x minus ten equal to zero, बराबर। अब इसके बाद लिखने का it is a true statement, लिख दो it is a true statement. बच्चों इट इज अ, प्लीज समझो मेरी बात। सबसे पहले आपने क्या लिखा, there exist x belongs to n such that x square plus three x minus ten equal to zero. अब ये ट्रू स्टेटमेंट है, लेकिन कब? तो लिखने का since x is equal to two, वही है ना बेटा, एक ही वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है, तो x इक्वल टू टू पे ही ट्रू होगा, बाकी लोगों पे ट्रू होगा ही नहीं, क्योंकि x इक्वल टू पुट करोगे तभी तो left hand side equal to right hand side आएगा। बाकी थ्री पुट करके देखो, वन पुट करके देखो, नहीं आएगा, नहीं आएगा ना, क्योंकि नेचुरल नंबर में वन होता है, two three four five six seven infinite numbers होते हैं। वन पे नहीं आएगा, टू पे नहीं आएगा, सॉरी टू पे आएगा, थ्री पे नहीं आएगा, फोर पे नहीं आएगा, फाइव पे नहीं आएगा, सिक्स पे नहीं आएगा, सिर्फ टू पे ही तो आ रहा है, तो टू पे तो ट्रू है। Yes, so it is a true statement since x equal to two which belongs to natural number satisfies given condition. Please ध्यान दो सब लोग, इस तरीके से लिखना है आपको, ठीक है। सो, ये आपने लिख दिया, हमेशा लिखना आपको it is a sorry it is a true statement since x is equal to two belongs to n satisfies the given condition, ठीक है। एक और क्वेश्चन लेते हैं, एक और, चलो यहां देखो, अब देखते हैं कितने <clears throat> नेचुरल नंबर इसको इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। बच्चों ध्यान रखना, पहले मैं रफ कर लेता हूं, थोड़ा सा हल्का सा रफ कर लेते हैं। पहले मैंने वन लिया, माइनस फोर, देखते हैं लेस देन नाइन है क्या, थ्री वन जा three, three minus four is minus one, सही है, लेस देन नाइन है, करेक्ट है, हम लोग वन ले सकते हैं। अब हमने टू लिया बच्चों, क्योंकि वन से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि सब कुछ नेचुरल नंबर के ऊपर ही डिफाइन करना है, इसलिए कंफ्यूज मत होना। थ्री टू जा सिक्स माइनस फोर जो कि होता है two, two is less than nine, हाँ ये भी ले सकते हैं, मतलब टू को भी ले सकते हैं। फिर थ्री इंटू थ्री, एक्स के प्लेस पे अलग अलग नंबर देख रहे हैं, देख रहे हैं क्या सारे नेचुरल नंबर लेने से काम हो रहा है या कुछ ही इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। थ्री थ्री जा nine minus four, nine minus four is five, five is less than nine, yes correct है ये भी। फिर बच्चों थ्री फोर जा twelve, twelve minus four is eight, eight is less than nine, yes. फिर हमने लिया फाइव, थ्री फाइव जा fifteen, fifteen minus four is eleven, eleven is less than nine, no. काम खत्म। मतलब यहां पर सिर्फ और सिर्फ चार वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया है कि नहीं बच्चों? यहां पे किसने कंडीशन को सेटिस्फाई किया बच्चों? चार वैल्यू ने।
<clears throat> क्लियर? तो प्लीज थोड़ा समझने की कोशिश करो सभी लोग यहाँ पे। सो थ्री वन जा थ्री, थ्री माइनस फोर कितना होता है बेटा? Minus one, minus one is less than nine, yes. Three two जा सिक्स, सिक्स माइनस फोर कितना होता है बेटा? Two, two is less than nine, yes. Three three जा nine, nine minus four is five, five is less than nine, yes. Three four जा twelve, twelve minus four is eight, eight is less than nine, yes. फिर लेंगे फाइव, थ्री फाइव जा fifteen, fifteen minus four is eleven, eleven is less than nine, no. इसका मतलब समझ गए, सिर्फ और सिर्फ चार वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया, सिर्फ और सिर्फ चार ही वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया, सारी वैल्यू ने किया क्या? नहीं। सोचो, अगर सारी वैल्यू ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया हो तो हम क्या लिख देते? फॉर ऑल। लेकिन कुछ लोग ही कर रहे हैं, तीन चार लोग ही तो कर रहे हैं, सारे लोग नहीं कर रहे, क्योंकि नेचुरल नंबर तो इनफाइनाइट होता है बेटा। सिर्फ वन ने किया, टू ने किया, थ्री ने किया, फोर ने किया, अरे फाइव सिक्स सेवन ये सब लोग ने तो किया ही नहीं ना, मतलब सारे बंदे तो आए ही नहीं कंडीशन को सेटिस्फाई करने, मतलब वो कंडीशन को सेटिस्फाई कर ही नहीं पा रहे हैं। तो इसका तात्पर्य क्या होता है कि यहाँ पे कुछ लोग ही कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। अगर कुछ लोग ही कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, इसका तात्पर्य बच्चों ये होता है कि ये आपका देखा जाए तो देयर एग्जिस्ट है। हाँ, तो आप क्या लिखोगे बच्चों यहाँ पे सोल्यूशन में? देयर एग्जिस्ट वेरिएबल एक्स है, लिख दो एक्स बिलोंग्स टू एन, फिर लिख दो सच दैट, कंडीशन क्या है बेटा? Three x minus four is less than nine. फिर क्या लिखेंगे? एट, हमेशा ऐसे ही लिखना है, it is a true statement, it is a true statement since, since reason दे दो, since x equal to one comma two comma three comma four satisfy given condition। जैसे वहां पे एक वैल्यू थी तो उसके हिसाब से हमने लिखा सेटिस्फाइज गिवन कंडीशन। यहाँ पे चार वैल्यू सेटिस्फाई करे तो लिख दो, क्योंकि इन चारों पे ही तो ट्रू आएगा, बाकी लोग पे ट्रू नहीं आएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चों, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है? N square is greater than equal to one. चलो एन के प्लेस पे पहले वन रखते हैं, वन स्टार्ट तो वन से ही करेंगे क्योंकि नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है। तो एन के प्लेस पे वन रखा बच्चों, वन का स्क्वायर वन, बोलो वन का square one, one is greater than और इक्वल टू वन, करेक्ट। हाँ ग्रेटर देन नहीं है बट इक्वल टू तो है ना, मैच तो हुआ ना, यस। टू लिया, फिर टू का square four, four is greater than equal to one, yes. Three लिया, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो नाइन क्या एक से बड़ा है? यस बड़ा है। फोर का square sixteen, sixteen is also greater than one. फिर फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव भी वन से बड़ा है। तो बच्चों आप जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे आप कोई भी वैल्यू लिखते जाओ उसका स्क्वायर करोगे तो हमेशा वो वैल्यू वन या वन से बड़ी ही आएगी।
चेक कर लो आप, मुझे क्या बोलना, चेक कर लो, कोई रैंडम नंबर पुट करके देख लो। 25, 625, 25 का स्क्वायर 625, 625 is greater than equal to 1। Negative number मत लेना, अच्छा लिया तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, बट ले ही नहीं सकते क्योंकि बेटा हमें नेचुरल नंबर के ऊपर काम करना है, तो एन के प्लेस पे सारे नेचुरल नंबर ही ले सकते हो, राइट। चलो लिखते हैं, यहाँ पे क्या आएगा बेटा, फॉर ऑल, क्योंकि सारे नंबर ने कंडीशन को कर दिया सेटिस्फाइज। तो बच्चों फॉर ऑल, यहाँ पे वेरिएबल एन है तो एन लिखने का, बिलोंग्स टू कैपिटल एन, उसके बाद कंडीशन देने का n square is greater equal to 1, फिर लिखने का इट इज ट्रू स्टेटमेंट। बच्चों it is true statement since all n belongs to natural number. Please ध्यान दो, all n belongs to natural number हमारा कंडीशन क्या करता है, सेटिस्फाई करता है। Yes, satisfy given condition, satisfy given condition. Clear? चलो तो एकदम सिंपल क्वेश्चन था बेटा कि एन फॉर ऑल, यहाँ पे एन के प्लेस पे कोई भी वैल्यू रख रहे हो, आप क्या देख रहे हो कि एक एक्स से बड़ा ही आ रहा है, तो मतलब सारे वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, और जब सारी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करती है तो अपन क्या लिखते हैं, फॉर ऑल। यस, चलो देखते हैं कौन सी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करती है। पहले 1 रखते हैं, टू वन जा टू, वन माइनस वन जीरो नहीं किया, 2 रखा, टू टू जा फोर, फोर माइनस वन थ्री नहीं किया, 3 रखा, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स माइनस वन फाइव, एक ही वैल्यू करेगा बच्चा लोग। तो यहाँ पे एन के प्लेस पे 3 रखे तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स माइनस वन कितना होता है सर, फाइव, फाइव इक्वल टू फाइव हो रहा है क्या, यस। तो यहाँ पे एक वैल्यू ही कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। अच्छा तो आप चेक कर सकते हो। तो बच्चों अगर ऐसा है कि एक ही वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है तो आप क्या लिखोगे, देयर एग्जिस्ट, वेरिएबल एन है तो n belongs to natural number such that condition क्या है बेटा, two n minus one equal to five. अब ये ट्रू कहां पे है, एक ही वैल्यू पे। बोलो वैल्यू कौन सी है, 3, क्योंकि टू थ्री जा सिक्स, सिक्स माइनस वन फाइव। बाकी कोई भी वैल्यू पुट करके देखो इक्वल टू 5 नहीं आएगा, सिर्फ 3 के लिए आएगा। So it is a true statement since n is equal to 3 satisfies given condition. Clear बच्चों? वेरी गुड। क्योंकि यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू आई थी, इसके लिए हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे, आ, एक ही वैल्यू आएगी तो आप सेटिस्फाई लिख सकते हो, ठीक है। सेटिस्फाई या सेटिस्फाई लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं, कोई ग्रामर का आपको पूछने वाला नहीं है, ठीक है। चलो बढ़िया, अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं कौन कौन सी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई करी। पहले वन रखते हैं, तो one plus four is greater than six, no, क्योंकि वन प्लस फोर फाइव होता है, फाइव सिक्स से बड़ा किधर होता है भाई, टू रखा, two plus four is greater than six, no, क्योंकि six is greater than six, no. Three रखा, three plus four is greater than six, yes, three plus four seven, seven is greater than six, yes. Four रखा, four plus four eight, eight is greater than six बच्चों, यस। मतलब अब आगे आप नंबर रखते चले जाओ, फाइव रखो, सिक्स रखो, सेवन रखो, एट रखो, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व से लेकर के इनफाइनाइट रखो, यहाँ पे जो भी नंबर आएगा वो छह से बड़ा आएगा। लेकिन सारे नंबर तो आ रहे हैं बट सारे एग्जैक्टली नहीं आ रहे, दो लोग फंस गए स्टार्टिंग के दो लोगों ने। देखो सारे नेचुरल नंबर के लिए कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है एक्सेप्ट वन और टू के लिए, तो मतलब समझ रहे हो, सोचो अगर वन टू ने भी कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया होता तो हम क्या बोल देते, फॉर ऑल, बट ये वन टू ने कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया, मतलब सबने नहीं किया, इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, देयर एग्जिस्ट, बराबर ना, यस। ये समझाने के लिए, नहीं लिखो तो भी चलेगा। So there exist variable y है तो y लिखा, belongs to natural number such that condition लिख दिया बेटा हमने y plus four is greater than six. Now it is a true statement, लिख दो it is a true statement. एक मिनट बच्चों, एस टी स्टेटमेंट, हाँ बच्चों it is true statement since y is equal to, कहां से लिया हमने, कहां से वैल्यू सेटिस्फाई होना स्टार्ट हुई, थ्री से, तो y equal to three four five dot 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 belongs to n, सही है। मतलब जो जो वैल्यू सेटिस्फाई करते लिख देने का, सेटिस्फाई गिवन कंडीशन, ठीक है बेटा, एकदम सिंपल, क्योंकि यहाँ पे वन और टू ने नहीं किया, थ्री फोर से लेकर के इनफाइनाइट तक सारे बंदे कर रहे हैं, इसलिए three four five dot dot बोल दिया, मतलब इनफाइनाइट तक जा रहा है, which belongs to natural number, और वो कह रहे हैं सारे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, सिर्फ वन टू ने नहीं किया। अगर वन टू ने भी किया होता तो हम फॉर ऑल यूज कर लेते, बट नहीं, वन टू ने एकदम पूरा मजा ही किरकिरा कर दिया है, देयर एग्जिस्ट यूज करना पड़ा, ठीक है बेटा। लास्ट क्वेश्चन, आई होप कि अभी आप इसको कर सकते हो बच्चों, ध्यान देना प्लीज, ये जो क्वेश्चन इसको आप आसान तरीके से कर सकते हो क्योंकि आपको दिख ही रहा है सारी वैल्यू। फिर भी हम चेक कर रहे थे कौन कौन से वैल्यू कंडीशन सेटिस्फाई करती है। वाई लेते हैं, वाई के प्लेस पे वन लिया, सो थ्री वन जा three, three minus two is less than equal to nine, yes one, one is less than equal to nine. Two लिया, टू थ्री जा, सॉरी थ्री टू जा सिक्स माइनस टू, बेटा ये वन के लिए है टू के लिए, सो थ्री टू ज़ा सिक्स जब हमने y के प्लेस पे लिया, थ्री टू ज़ा six minus two is less than equal to nine, yes, क्योंकि बच्चों थ्री माइनस टू वन होता है, वन तो नाइन से छोटा ही होता है। Six minus two is four, four is again less than equal to nine. चलो y इक्वल टू थ्री लेके देखते हैं। सो थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस टू, बच्चों नाइन माइनस टू क्या होता है, seven, and seven is less than equal to nine, yes. फिर y is equal to four भी लेके देख लेते हैं, थ्री फोर ज़ा twelve, twelve minus two is less than equal to nine, तो ट्वेल्व माइनस टू क्या होता है बेटा, टेन। क्या टेन नौ से छोटा है? नहीं, मतलब यहीं पे बात खत्म हो गई। तो सिर्फ और सिर्फ तीन लोगों ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया। क्या वैल्यू है उनकी, वन टू एंड थ्री। तो बच्चों क्या होगा, देयर एग्जिस्ट कि फॉर ऑल? जल्दी बोलो फटाफट। यस, यहां पे होगा देयर एग्जिस्ट, वेरिएबल y है तो y बिलोंग्स टू n, फिर लिखने का सच दैट, उसके बाद लिखने का कंडीशन। बेटा फॉर ऑल वाले में सच दैट नहीं लिखने का और देयर एग्जिस्ट वाले में सच दैट लिखने का अच्छा लगता है इसके लिए। Such that three y minus two is less than equal to nine. फिर हम क्या बोलेंगे बच्चों, it is a true statement. लेकिन ये किस पे ट्रू है, किस पे कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है सर, वन टू एंड थ्री पे। लिखने का since y is equal to one comma two comma three, ऐसे लिख दो इसमें, belongs to n, satisfy given condition. देखा बच्चों आपने, एकदम सिंपल। यस, सो बस प्रैक्टिस करने की देरी है। हमेशा एक चीज याद रखो, क्वेश्चन कैसे भी आएंगे, सबसे पहले देखो कितनी वैल्यू कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है आपके दिए गए सेट का। यहाँ पे हमारा सेट है नेचुरल नंबर, तो अगर सारे नेचुरल नंबर ने कंडीशन को सेटिस्फाई किया तो फॉर ऑल, अगर कुछ लोगों ने किया, एक ने, दो ने, चार ने, दस ने, समझ जाना आ जाएगा देयर एग्जिस्ट। ठीक है, सो आई होप गाइस कि आपको अभी कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर। एंड uh, मैंने पूरा मैंने पूरा एक्सरसाइज खत्म कर दिया। ठीक है, तो बच्चों जब मैं नेक्स्ट लेक्चर में मिलूंगा तो एकदम एकदम बेहतरीन वाला एक्सरसाइज स्टार्ट करने वाला हूँ। सारे एक्सरसाइज बेहतरीन है, प्लीज इसको अच्छे से प्रैक्टिस करो। ठीक है, सो चलो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बट जाने से पहले फटाफट वीडियो को लाइक करो, शेयर करो and subscribe the channel. Guys आपका प्यार, आपका सपोर्ट ही तो हमारे लिए सब कुछ है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में गाइज।